Namskaar dosto, हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप लोगों के account में पैसे आ जाते हैं, वो भी गलती से, आप लोगों को इसकी खबर भी नहीं है भैया किसने भेजा है, क्या किया है और किस लिए पैसे भेजे हैं। तो मैं आप लोगों को वीडियो को शुरू करने से पहले ही बता दूं, जो लोग काफ़ी शॉर्ट में जानना चाहते हैं सारी चीज़ें और काफ़ी शॉर्ट वीडियो पसंद करते हैं, बाकी हम आगे डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उनके लिए बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे आप लोगों को जो भी पैसे आए हैं आप लोगों के account में, जिसने भी भेजे हैं, आप लोगों को पूरे पैसे चुकाने पड़ेंगे। अगर आप लोगों ने निकाल करके खर्च कर दिए हैं उन पैसों को, तो भी आप लोगों को उन पैसों को अपनी जेब से चुकाने पड़ेंगे। अगर आप लोग उन पैसों को नहीं चुकाते हैं तो आप लोगों को जुर्माना भी भरना पड़ सकता है और कई परिस्थितियों में आप लोगों को जेल भी जाना पड़ सकता है। यहाँ पे दोस्तों कुछ तीन मेन कंडीशंस हैं जिसमें आप लोगों के पैसे को ट्रांसफर कर दिया जाता है, या फिर आप लोग कह लीजिए कि आप लोगों के account में पैसे आ जाते हैं आप लोगों के बिना जानकारी के। पहली कंडीशन दोस्तों कि कोई गलती से ट्रांसफर कर देता है। दूसरी कंडीशन, किसी पर्टिकुलर पर्सन को हम लोग पैसे ट्रांसफर करना चाहते हैं, या फिर कोई कॉर्पोरेट कंपनी या फिर कोई बड़ी सेक्टर की कंपनी पैसे ट्रांसफर करना चाहती है। अगर हम चुनावी माहौल की बात करें तो उनको आजकल फंड की काफी ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है, उनको प्रचार प्रसार करने के लिए, वोट बटोरने के लिए। तो क्या करती है, कोई भी कॉर्पोरेट सपोर्ट कर रही है या फिर कोई भी बंदा सपोर्ट कर रहा है, तो वो अलग अलग account में पैसे ट्रांसफर करके उनको ब्लैक money से व्हाइट money में उनको पहुंचाना चाहता है किसी एनजीओ के माध्यम से। तो भी यहाँ पे दूसरे कंडीशन में भी आप लोगों को पैसा ट्रांसफर किया जाता है। और तीसरा कंडीशन दोस्तों कि bank की गलती से वो किसी दूसरे account में चला जाता है। तो यही तीन कंडीशन है और मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोगों को परेशानी क्या होती है। अब हम थोड़ी डिटेल में आगे चल करके बात करेंगे कि क्या-क्या परिस्थितियां आती हैं। अगर आप लोग देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिए, काफी हेल्प होगी आप लोगों की। तो दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे the indianfever channel और मैं हूं रवि। आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके the indianfever channel में स्वागत करता हूं। अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट बिजनेस और टेक्नोलॉजी को सीखने और समझने के लिए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। आने वाली हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले आएंगी। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग सबसे पहली कंडीशन समझते हैं, जो कि मैंने आप लोगों से कहा था कि गलती से पैसे ट्रांसफर हो जाते हैं। तो क्या होता है दोस्तों, कई बार जैसे कि मैं आप लोगों के पास पैसे ट्रांसफर कर रहा हूं तो हो सकता है मैंने आईएफएससी तो सही डाला हो, लेकिन account नंबर में थोड़ी बहुत गलती हो गई हो, तो सेम ब्रांच में सेम bank में वो पैसे किसी और के account में चले जाते हैं। तो क्या होता है दोस्तों कि अगर मैंने ध्यान नहीं दिया पैसे ट्रांसफर करते समय, मुझे लगा कि भैया चलो जिसको पैसे भेजना था उसको मिल गया, बाकी जिसको पैसे रिसीव नहीं हुए वो मुझसे शिकायत करेगा भैया कि मेरे पास पैसे अभी नहीं आए हैं। तो मैं क्या करूंगा, जाऊंगा bank में, bank से शिकायत करूंगा कि भैया मैंने इनको पैसे ट्रांसफर करना था, बल्कि इनके यहाँ चला गया है कुछ नंबर मिस्टेक से। तो bank आप लोगों से कांटेक्ट करेगा, कांटेक्ट करने के बाद आप लोगों से कहेगा कि पैसा इनका है, इनको जाना था पर आप लोगों के पास चला गया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को अगर पैसा खर्चा नहीं किया है आप लोगों ने, तो bank आप लोगों की इजाजत लेकर के वो पैसा उसी account में ट्रांसफर कर देगा जिससे आप लोगों का आया हो। लेकिन दोस्तों आप लोगों के पास पैसे आ गए हो और आप लोगों ने उसको निकाल करके खर्च कर दिया हो, जिससे कि आप लोगों को लग रहा हो भैया किसी स्कीम के माध्यम से या फिर मैंने कभी कोई लॉटरी जीती तो शायद उसका पैसा आया हो, तो आप लोग निकाल करके वहां पे खर्चा कर देते हैं, या फिर थोड़े आप लोग चुलबुले होते हैं तो उसको पैसे निकाल करके खर्च कर देते हैं कि भैया जो होगा देखा जाएगा बाद में। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को bank के द्वारा एक समय दिया जाएगा अगर आप लोगों ने खर्चा कर दिया है। ये तीनों कंडीशन की बात बता रहा हूं, अगर आप लोगों ने इन तीनों कंडीशन में पैसे विड्रॉल कर लिए हैं तो ये तीनों कंडीशन आप लोगों को लागू होते हैं। bank आप लोग को समय देगा, उन समय सीमा के अंदर आप लोगों को पैसे ट्रांसफर करने पड़ेंगे, यानी कि अपने अकाउंट में डालने पड़ेंगे, और bank वो पैसे आप लोगों का ट्रांसफर कर देगा जहां से भी पैसे आए होंगे, ठीक है, या फिर जो भी सामने वाला होगा जिसको भी ट्रांसफर करना चाहता है उसको ट्रांसफर कर देगी bank, अगर bank आप लोगों से कांटेक्ट करके इस तरह की बातें करती है। अब दोस्तों वहां पे अगर आप लोग समय सीमा के अंदर उन पैसों को नहीं डालते हैं अपने अकाउंट में या फिर ट्रांसफर नहीं करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे जुर्माना भी भरना पड़ सकता है और कई सारी कंडीशन में आप लोगों को जेल भी जाने पड़ सकती है। अब ये डिपेंड करता है सामने वाला पे कि सामने वाला किस तरह से आप लोगों की शिकायत करता है bank में या फिर पुलिस स्टेशन में, ठीक है। ये तो हो गई दोस्तों पहली कंडीशन। अब दूसरी कंडीशन में यही सेम रूल फॉलो होता है कि आप लोग को पैसे वापस करने ही पड़ेंगे, बाकी सामने वाला किस तरह का है आप लोगों को उनको पैसे देने ही पड़ेंगे। तो दूसरी कंडीशन थोड़ा इसको समझ लीजिए आप लोग। तो जैसे कि यहाँ पे चुनावी माहौल है तो कई सारी पार्टियां निकल करके आती हैं जिनको फंड की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे अब नया रूल भी निकल आया है कि अब किसी भी तरह से कोई भी, जैसे कि सपोर्ट करता हूं मैं किसी पार्टी को तो मेरा नाम सामने नहीं आएगा, पर मैं पार्टी को फंड दे सकता हूं। लेकिन दोस्तों अगर मैं फंड देता हूं तो मुझे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दिखाना पड़ेगा भैया कहां कहां मैंने पैसा दिए हैं। तो मैं क्या करता हूं कि इसी तरह के अलग-अलग अकाउंट से पैसे डालता हूं और उनकी बैंकों के साथ शिकायत करता हूं और वो किसी एक एनजीओ को ट्रांसफर कराता हूं, या फिर आप लोग पार्टीज को मत लीजिए, कई लोग इसके लिए थोड़ा दुखित भी हो सकते हैं जो लोग इन चीजों से जुड़े हुए हैं। तो मैं किसी पर्सन का नाम ले लेता हूं, जैसे कि मेरे पास ही मुझे कोई करोड़ों रुपए ट्रांसफर करना चाहता है और मुझे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से टैक्स देने से बचाना चाहता है, तो मैं किसी एनजीओ से जुड़ा हुआ हूं तो वो मेरे एनजीओ में अलग-अलग तरीके से पैसे ट्रांसफर करके दूसरे अकाउंट्स में वो उसमें पैसा ट्रांसफर कर लेगा। ये काफी डिटेल, काफी बड़ा टॉपिक है दोस्तों, इसके बारे में ज्यादा हम लोग बात नहीं करेंगे, पर आप लोग ये समझिए कि इस तरह से इसमें काम होता है। पर्टिकुलर पार्टीज को फंड पहुंचाए जाते हैं या फिर किसी पर्टिकुलर पर्सन को फंड इस तरह से पहुंचाए जाते हैं। तो आप लोगों को भी यहाँ पे कंडीशन में अगर आप लोग पैसे निकाल करके खर्च कर देते हैं तो आप लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। और दोस्तों तीसरे और आखिरी कंडीशन के बारे में बात करें, जिससे मैंने आप लोगों को बताया था कि bank की दिक्कत हो या फिर bank के सर्वर की दिक्कत हो, तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को पैसा इस कंडीशन में भी ट्रांसफर करने पड़ते हैं या फिर पहुंचाने पड़ते हैं। अगर आप लोगों ने भी यहाँ पे गलती से पैसे निकाल करके खर्च कर दिए हैं तो आप लोगों को दोबारा से वो पैसे आप लोगों के अकाउंट में डालने पड़ेंगे, जिससे कि bank आप लोगों का पैसा ट्रांसफर कर सके। बाकी दोस्तों यहाँ पे अगर bank की दिक्कत हो, अगर वो सामने वाला बंदा इसकी शिकायत करता है कि हमने यहाँ पे पैसा ट्रांसफर करना था, यहाँ पे चला गया और मैंने सब कुछ सही डाला था, तो वहां पे bank विद इन 24 आवर्स उसके पैसे उसके पास वापस भेज देता है। आप लोगों से यहाँ पे bank इजाजत भी नहीं मांगता है कि क्या आप लोग इसको पैसे को ट्रांसफर कराना चाहते हैं कि नहीं कराना चाहते हैं।
बाकी उन दोनों कंडीशन में आप लोगों से bank इजाजत मांगता है कि ये आप लोगों में पैसा आ गया है, क्या आप इजाजत देते हैं? अगर आप लोग नहीं ऐसा करते हैं तो ये ये दिक्कतें हो सकती हैं आप लोग। तो यहाँ पे आप लोग उनको परमिशन देते हैं। परमिशन मिलने के बाद बिना परमिशन के इन दोनों कंडीशन में आप लोगों से bank पैसा आप लोगों के अकाउंट से नहीं निकालेगा जब तक आप लोग उनको परमिशन नहीं देते हैं। बाकी वो इतना कर सकता है कि आप लोगों का अकाउंट होल्ड कर सकता है, लेकिन आप लोगों की इजाजत के बिना आप लोगों का पैसा निकाल करके उनको ट्रांसफर नहीं कर सकता है। ठीक है, ये तीसरी वाली लास्ट कंडीशन, आप लोगों से किसी भी तरह की परमिशन नहीं मांगेगा। अगर bank गलती है तो वो आप लोगों का पैसा निकाल करके दोबारा से उसी अकाउंट में ट्रांसफर कर देगा अगर आप लोगों ने खर्चा नहीं किया है तो। तो दोस्तों यही कुछ तीन मेन कंडीशंस थे जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। बाकी और भी कई सारे कंडीशन है जिसमें आप लोगों के पास पैसे गलती से आ जाते हैं। बाकी ये तीन मेन कंडीशन है जो कि मेनली आप लोगों के पैसे ट्रांसफर कर दिए जाते हैं गलती से या फिर जानबूझ करके या फिर आप लोगों के bank के डिफॉल्ट की वजह से। तो बाकी दोस्तों यहाँ पे पूरे वीडियो के कंक्लूजन की बात करें, थोड़ा सा इसको ध्यान से सुनिएगा। तो आप लोगों को अगर आप लोगों के अकाउंट में पैसे आ जाते हैं तो आप लोगों को तुरंत अपने bank के ब्रांच में इसकी शिकायत करनी चाहिए, ये जो पैसे आए हैं भैया आए हैं तो क्यों आए हैं और कहां से आए हैं, जिससे कि आप लोगों के bank के ब्रांच में ये शिकायत दर्ज हो सके और आप लोगों के सामने कोई केस भी करता है आप लोगों के अकॉर्डिंग या फिर आप लोगों के लिए, तो आप लोगों को यहाँ पे किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी। बाकी दोस्तों एक बात और ध्यान देने वाली है कि अगर आप लोगों को दूसरी कंडीशन में पैसा आता है तो आप लोगों को इसके लिए पता करने के लिए आप लोग आप लोगों के अगर जान पहचान में ज्यादा अकाउंट्स हैं, जैसे कि आप लोगों का दोस्त का भी अकाउंट उसी में है, आप लोगों के सगे संबंधियों का भी अकाउंट सेम ब्रांच में है, तो उनसे पता कीजिए क्या आप लोगों के पास भी पैसे आए हैं। अगर उनके पास भी पैसे आए हैं तो आप लोग समझ लीजिए कि ये किसी तरह का स्कैम है या फिर कोई किसी को पैसे ट्रांसफर करना चाहता है और हमारा सहारा ले रहा है। तो आप लोगों की इसकी शिकायत आप लोगों के नजदीकी पुलिस स्टेशन में भी करनी चाहिए और साथ में यहाँ पे अपने bank को भी इसके बारे में शिकायत करनी चाहिए। तो यही कुछ कंडीशंस थे जो कि मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। बाकी अगर आप लोगों के पास कोई क्वेश्चन या फिर कोई कंफ्यूजन या फिर कोई सुझाव हो आप लोगों का, या फिर आप लोगों को लगता है कि यहाँ पे कुछ और चीजें और पॉसिबिलिटी हो सकती है अकाउंट में पैसा आने का, तो नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर छोड़ें। बाकी अगर आप लोग किसी पर्टिकुलर वीडियो पर चाहते हैं कुछ समझना या फिर सीखना तो नीचे उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। और दोस्तों एक क्वेश्चन है मेरा आप लोगों से, क्या आप लोगों के भी अकाउंट में गलती से पैसा आया है? अगर आया है तो आप लोगों ने उससे किस तरह सर्वाइव किया है या फिर आप लोगों को किस तरह की परेशानियां या फिर किस तरह का आप लोगों के सामने चीजें आई हैं और आप लोगों ने उसको सॉल्व किया है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें, जिससे कि हमारे अदर व्यूवर्स अगर इस तरह का शिकार बने हैं और उस चीजों के बारे में सर्च कर रहे हैं तो वो उसका सोल्यूशन देख सकें आप लोगों की भी मदद से। तो फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो से इतना ही है। अगर इस वीडियो ने आप लोगों की हेल्प करी हो लाइक जरूर करें, अगर आप लोगों की हेल्प नहीं हो डिसलाइक भी कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, जिससे कि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आ सके और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। हो सकता है दोस्तों कि आप लोगों की माता, बहनें या फिर पापा या फिर बेटा, कोई भी रिलेटिव आप लोगों का इस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, तो आप लोग अगर उनके साथ शेयर करेंगे तो पहले से ही सचेत रहेंगे और उसके लिए वो सही कदम उठा सकेंगे।
आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।